नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि lonapam tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, lonapam tablet को कैसे लेना चाहिए और lonapam tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि lonapam tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और यह भी जानेंगे कि lonapam tablet को लेने के बाद कितनी देर बाद नींद आनी शुरू हो जाती है और कितनी देर तक lonapam tablet का असर रहता है। lonapam tablet का उपयोग मिर्गी और दौरों के इलाज में और एंजाइटी यानी चिंता व तनाव को दूर करने के लिए lonapam tablet का उपयोग किया जाता है। lonapam tablet को लेने के बाद नींद अधिक आती है, इसलिए जिन व्यक्तियों को नींद कम आती है या नींद नहीं आती है उन व्यक्तियों को भी डॉक्टर lonapam tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। इसके अलावा पैनिक डिसऑर्डर होने पर भी lonapam tablet का उपयोग किया जाता है। पैनिक डिसऑर्डर होने पर व्यक्ति बहुत ज्यादा भयभीत और डरा हुआ रहता है। लोनापाम एक ब्रांड नेम है। lonapam tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन क्लोनाजेपाम होता है। lonapam tablet 0.25 mg, 0.5 mg, 1 mg और 2 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। अब हम डिस्कस करेंगे कि lonapam tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। lonapam tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में लोनापाम 0.25 mg tablet या 0.5 mg tablet को दिन में एक बार और रात को सोते समय लेने की सलाह देते हैं। lonapam tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको lonapam tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। ज्यादातर व्यक्तियों में lonapam tablet को लेने के बाद एक घंटे से लेकर दो घंटे के अंदर नींद आनी शुरू हो जाती है और lonapam tablet का असर छह घंटे से लेकर बारह घंटे तक रह सकता है। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना न भूलें। side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में lonapam tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में lonapam tablet की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्द होना, मुंह में सूखापन होना, नींद अधिक आना, चक्कर आना, घबराहट होना और दिल की धड़कन तेज हो सकती है। इसके अलावा lonapam tablet की वजह से याददाश्त कमजोर होना, शरीर में थकान व सुस्ती रहना, दस्त होना या कब्ज होने की समस्या हो सकती है। लंबे समय तक lonapam tablet का सेवन करने की वजह से शरीर का वजन ज्यादा भी हो सकता है और शरीर का वजन कम भी हो सकता है। lonapam tablet को लेना बंद करने के बाद कुछ व्यक्तियों में नींद न आने की समस्या पहले से भी ज्यादा गंभीर हो सकती है। महिलाओं में lonapam tablet की वजह से उनके मासिक धर्म अनियमित हो सकते हैं और lonapam tablet की वजह से पुरुषों की सेक्सुअल परफॉर्मेंस कम हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि lonapam tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लंबे समय तक lonapam tablet को लेने से lonapam tablet की आदत पड़ सकती है, इसलिए lonapam tablet को केवल उतने समय तक ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने lonapam tablet को लेने की सलाह दी है। मायस्थेनिया ग्रेविस होने पर, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन होने पर, लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर और आंखों में ग्लूकोमा होने पर lonapam tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना lonapam tablet को नहीं लेना चाहिए। lonapam tablet के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और lonapam tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि lonapam tablet को लेने के बाद नींद अधिक आती है। अगर किसी व्यक्ति को lonapam tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट जैसे क्लोनाजेपाम आदि से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को lonapam tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए lonapam tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को lonapam tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को lonapam tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका lonapam tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।